ये आप इतने सारे पापड़ देख रहे हैं ना, ये फ्रेंड्स मैंने सिर्फ एक कप चावल से बनाए हैं। यकीन मानिए इतना आसान तरीका chawal ke papad बनाने का कि आप इन्हें झटपट बना लेंगे। इतने पतले हैं कि अगर हम इनमें एक फूंक मार दें तो ये उड़ जाएंगे। देख सकते हैं आप, आप देखकर ही समझ सकते हैं। अब मैं इन्हें आपको तल करके भी दिखाती हूँ। तो देखा फ्रेंड्स आपने, तलने के बाद ये कितने बड़े साइज के हो रहे हैं और कितने बढ़िया क्रिस्पी और कितने खुशक है। आप इनको जैसे ही मुंह में डालेंगे बिल्कुल घुल जाएंगे। इतना बढ़िया पापड़ ये बना है। तो मैं आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ।
हाय फ्रेंड्स, आपका मेरी चैनल Raksha ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। आज आपकी रक्षा फिर से हाजिर है आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो video को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बगल में जो बेल आइकन दिया गया है उसे दबाना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी की video.
chawal ke papad बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है एक कप चावल। तो ये छोटी वाली कटोरी है, मैंने उसी से एक मेज़रमेंट कर लिया है। आप जो भी बर्तन लें एक ही फिक्स करिएगा। और एक ज़रूरी बात, chawal ke papad आप जब भी बनाएं आपको बहुत अच्छी क्वालिटी के चावल का इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो भी आपके पास सबसे लो क्वालिटी हो आप उसका यूज कर सकते हैं। अब हमने क्या किया था, इन चावलों को रात भर के लिए पानी में भिगो करके रख दिया था। पहले दो तीन बार अच्छे से धोया, फिर भिगो करके रख दिया। रात भर के लिए रखें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर टाइम नहीं है तो कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए भिगो करके रख दीजिए। चावल अच्छे से फूल जाना चाहिए। चावल बहुत अच्छे से फूल चुका है। अब हम क्या करेंगे, लेंगे मिक्सी का जार और इसमें हम अपने भिगोए हुए सारे चावल डाल देंगे। चावल डालने के बाद बिल्कुल जरा सा हम इसमें पानी डालेंगे, बिल्कुल जरा सा, लगभग दो तीन छोटी चम्मच के करीब, क्योंकि ये इतने अच्छे से फूल जाते हैं तो इन्हें पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही आसानी से पिस जाते हैं। तो चलिए इनको हम पीस लेते हैं। तो लीजिए, हमने डायरेक्टली चावलों को पीस लिया है और कितना स्मूथ बैटर रेडी है। अभी आपको इसमें हल्के हल्के से दाने नज़र आएंगे। अगर आप इसको छू करके देखेंगे तो वो दाने रहेंगे ही, लेकिन हम इसको जिस प्रोसेस से बनाएंगे ये सारे दाने अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा परफेक्टली बैटर बन करके रेडी है। मैं आपको बैटर को एक बाउल में निकाल करके दिखाती हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि इसका बैटर किस तरह से बना है। बस चावल भिगोने का यही रीज़न था कि ये बहुत अच्छे से पिस जाए। अब हमने गैस में एक कढ़ाई रखी है, कोई सा भी बर्तन लें, मोटे तले का लेना है, कुकर भी ले सकते हैं, भगोना भी ले सकते हैं। अब जिस कटोरी से हमने चावल लिए थे ना माप करके, उसी कटोरी से हम पाँच कटोरियाँ यानी कि पाँच गुना पानी डालेंगे। अगर आप कप ले रहे हैं तो आप पाँच कप पानी इसमें डालें।
पानी बकाया हमें अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में इस्तेमाल कर लेंगे। अभी हाल में हम सिर्फ पाँच कप ही पानी डालेंगे। अब हम इस पानी को पहले तो अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो आप देख सकते हैं पानी जो है अच्छे से गर्म हो गया है। अब हमने जो चावल का घोल रखा हुआ था इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि ये तली पर बैठ जाता है जल्दी ही। अब हम लेंगे एक बिस्कर या फिर कोई भी आप spatula ले लीजिएगा, चम्मच कुछ भी ले लीजिएगा। थोड़ा थोड़ा सा हम चावल का घोल डालते जाएंगे और इसको लगातार ही मिक्स करते जाएंगे। अभी हम फ्लेम को हाई रखे हुए हैं। जैसे ही हम पूरा घोल डाल देंगे तब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। हमने पूरा घोल डाल दिया है। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। मीडियम फ्लेम पर इसको हम लगातार दो तीन मिनट तक चलाएंगे। यहाँ पर लगातार ही चलाना बहुत ज़रूरी है, वरना इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो दो तीन मिनट तक लगातार हम इसको चलाएंगे। एक ज़रूरी बात, ये तो मैंने ऐसा तरीका बताया कि सीधे चावलों को भिगो करके पीस लीजिए, क्योंकि कुछ लोगों के पास चावल का आटा नहीं रहता, मार्केट में उन्हें नहीं मिलता, घर पर भी काफ़ी झंझट हो जाता है चावल के आटा को बनाने के लिए। अगर आपके पास चावल का आटा ऑलरेडी रखा हुआ है तो आप सेम प्रोसेस से सीधे चावल के आटा को पानी में घोल करके इसी तरीके से बना सकते हैं। तो लीजिए, जो हमारा चावल का मिश्रण था ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब मैं आपको एक चम्मच की मदद से दिखाती हूँ कि ये किस तरह से और कितना गाढ़ा हो चुका है। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी इसमें थिकनेस आ गई है। इसकी जो कंसिस्टेंसी थी पहले से काफ़ी थिक हो गई है। जैसे ही ऐसी कंसिस्टेंसी आ जाए, बस अब आप चलाना इसको बंद कर दीजिए। अब हम इसमें फ्लेवर के लिए कुछ चीज़ें ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच भर करके डालेंगे जीरा। साथ में ही यहाँ पर मैंने एक चम्मच लिए हैं रेड चिली फ्लेक्स। हमेशा मैं घर वाली रेड चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल करती हूँ, आज मैं बाज़ार वाली रेड चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल कर रही हूँ। नहीं है, सूखी लाल मिर्चों को कूट करके या चाकू से बारीक बारीक काट करके डाल दीजिए। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं थोड़े से करी पत्ता। ये सूखी हुई पत्तियां हैं, आप फ्रेश लीव्स हैं तो चाकू से काट के डाल दीजिए। मैं इनको मसल करके डाल देती हूँ। करी पत्ता नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आप हरा धनिया को बारीक काट के भी डाल सकते हैं। वो भी नहीं डालना चाहते तो मत डालिए। इससे थोड़ा सा ग्रीन टच रहता है जिससे देखने में पापड़ अच्छे लगते हैं। तो मैंने करी पत्ता को अच्छे से क्रश करके डाल दिया है और इनको भी हम अच्छे से चावल के मिश्रण में कर देते हैं मिक्स।
मिक्स करने के बाद जो मिश्रण है काफ़ी गाढ़ा सा लग रहा है और अभी हमें इसको काफ़ी पकाना भी है तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक कटोरी पानी और ऐड कर देते हैं। इस स्टेज पर आपको जितनी ज़रूरत है आप पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमें इसको पकाना है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो हमने इसको थोड़ा सा पतला कर लिया है ताकि जब ये पकेगा तो फिर से उतना ही गाढ़ा हो जाएगा।
अब हमें क्या करना है, इसको कम से कम 15 से 20 मिनट तक पकाना है। यहाँ पर ये गलती कभी मत करना, चाहे साबूदाना के पापड़ बनाएं या चावल के, कोई से भी बनाएं, कम से कम 15 मिनट तक तो निश्चित ही पकने देना। फ्लेम लो टू मीडियम, बस इससे ज़्यादा तेज़ नहीं करना। अगर चावल अच्छे से नहीं पकेगा तो यकीन मानिए जब आप ये सूखेगा ना तो फट जाएगा चावल। बीच बीच में आप इसको करछली की मदद से चलाते भी जाइएगा, वरना ये तले पर लग जाएगा। तो इस तरीके से आपको पकाना है, बीच बीच में चलाते भी जाना है। तो ये पहले से थोड़ा गाढ़ा हो गया है, लगभग मुझे 10 मिनट हो गए हैं पकाते पकाते। तो इसका हल्का सा कलर चेंज भी हुआ है। जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे इसकी हल्की सी कलर में चेंजिंग आती जाएगी। तो लीजिए, मुझे पूरे 15 से 17 मिनट के लगभग हो चुके हैं और फाइनली जो हमारा मिश्रण है बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम कर देते हैं गैस को बंद। तो आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी दाना नज़र नहीं आ रहा है, एकदम स्मूथ इसका मिश्रण बन चुका है। जब हमने पीसा था ना तो काफ़ी इसमें दाने टाइप के थे, तो वो दाने सभी फूल गए हैं और बहुत अच्छे से हमारा मिश्रण बन चुका है। तो चलिए गैस को बंद करते हैं। अब यहाँ पर मैंने ली है एक प्लास्टिक सीट, तो इसमें हम तेल से हल्की सी ग्रीसिंग कर देते हैं, क्योंकि आज के पापड़ ना हम बहुत ज़्यादा पतले बनाने वाले हैं, इसलिए हल्की सी ग्रीसिंग ज़रूरी रहती है ताकि कोई चांस ही ना रहे कि हमारे पापड़ चिपक जाएंगे। आप प्लास्टिक सीट की जगह कोई पॉलीथिन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब देखिएगा मैं कितने पतले पापड़ फैलाती हूँ। आधी चम्मच हमने भर करके मिश्रण को लिया है, बस आधे चम्मच से ही देखिएगा मैंने कितने बड़े साइज़ का पापड़ फैला लिया है। आप चाहे तो मोटा भी फैला सकते हैं, लेकिन जो पतले पापड़ होते हैं ना, इतने मतलब सॉफ्ट होते हैं, इतने बढ़िया होते हैं कि मुँह में बिल्कुल घुल जाते हैं। उनको खाने का जो आनंद होता है बिल्कुल अलग ही होता है। तो मैं फ़िलहाल बहुत पतले बना रही हूँ, आपकी इच्छा है आप जैसे बनाना चाहें। तो इसी तरह से हम आधा आधा चम्मच मिश्रण लेते जाएंगे और इसे फैलाते जाएंगे। ये जो बैटर है ना, इसमें ढेर सारे पापड़ बन करके तैयार होंगे। देखिए हमने सिर्फ एक कप चावल लिया था ना, बहुत सारे पापड़ बनेंगे। मैं अभी आपको दिखाऊंगी भी कि कितने पापड़ बनेंगे, साथ में कुछ एक स्पेशल टिप भी दूंगी जिससे आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमने सभी पापड़ों को फैला लिया है। अभी मैंने नीचे थोड़े से ही पापड़ फैलाए हैं आपको दिखाने के लिए, बकाया इसी तरह से मैं ऊपर धूप में जा कर के सभी पापड़ों को फैला लूँगी। तो लीजिए आप देख सकते हैं हमारे कितने सारे पापड़ बनकर के तैयार हो गए हैं। एक ज़रूरी टिप, मैंने आधे ही पापड़ फैलाए और जो मिश्रण था काफ़ी गाढ़ा हो गया था, तो हमने क्या किया, एकदम खौलता हुआ गर्म पानी लिया और थोड़ा पानी डाल करके मिश्रण को फिर से पतला कर लिया। जब ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा ना तो आपको पापड़ को फैलाते नहीं बनेगा, तो बस पानी डालें, एकदम गर्म खौलता हुआ पानी डालें। तो देखिए कितने सारे हमारे, कोई कह सकता है कि हमने एक कप चावल से ढेरों पापड़ बना करके तैयार किए हैं। बस अब हम इनको धूप में सूखने देते हैं।
अब मैं आपको दो घंटे बाद की शूटिंग दिखा रही हूँ। दो घंटे बाद जब मैं छत पर आई तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ये सूख गए हैं। तो अब हम इनको पलट देते हैं। तो टोटल मुझे इसको पाँच घंटे का ही समय लगा। मैंने ग्यारह बजे इन पापड़ों को सुखाया और पाँच बजे आपको भून करके इनको यानी कि तल करके दिखा भी दिया। क्योंकि हमने इसको बहुत ही पतला बनाया था। अगर आपके यहाँ धूप नहीं भी है तो आप इनको पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, लेकिन धूप में इनका कलर डाउन नहीं होता है। अगर आप बिना धूप के सिखाती हैं तो हल्का सा कलर इनका डाउन हो जाता है। तो हमने सभी पापड़ों को पलट लिया है और शाम को अब मैं शूटिंग दिखा रही हूँ आपको। देखिए हमारे सारे पापड़ सूख गए हैं और किस तरह से उड़ करके अपनी जगह से दूसरी जगह आ गए हैं। देखिए कितने बढ़िया हमारे पापड़ सूख चुके हैं। अभी भी धूप है लेकिन फिर भी मैं इनको उठा करके ले जाती हूँ। तो मैंने इनको थाली में निकाल लिए हैं। अब हम चलते हैं नीचे और देखते हैं इन पापड़ों को तल करके भी। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने पतले पतले कितने बढ़िया पापड़ बने हैं। एक भी पापड़ हमारा चिपका नहीं है। आप कितना भी पतला बना लें, इतना पतला है कि मैं हथेली पर रखूं तो मुझे हथेली साफ-साफ नज़र आ रही है। इतने हल्के पापड़ हैं कि आप हल्की सी फूंक मार देंगे ना तो पूरा पापड़ ही उड़ जाएगा। आप समझ लीजिए कि जितने हल्के जितने पतले पापड़ हैं उतने ही बढ़िया ये भुनेंगे। कुछ चावल के पापड़ों का साइज़ हमने छोटा रखा था, ये देखिए छोटे छोटे साइज़ में इनको बनाया था, कुछ का हमने साइज़ बड़ा रखा था। तो चलिए अब मैं आपको इनको तल करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया तलने के बाद पापड़ छिचल रहा है, जबकि हमने इसमें ना तो सोडा मिलाया है ना पापड़ खार मिलाई है। मेरा मानना तो ये है कि सोडा मिलाओ तो पापड़ लाल पड़ जाता है, इसलिए कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। बिना सोडा के बिना पापड़ खार के ही पापड़ बहुत अच्छे बनते हैं। मैंने कितने सारे आपको पहले भी पापड़ बना करके दिखाए हैं। तो इस तरह से आप एक कप चावल से ढेरों पापड़ बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा तरीका है, झटपट से बन जाते हैं, जल्दी फैल जाते हैं। तो आप भी इस तरह से पापड़ ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको भी बहुत बहुत पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की chawal ke papad की रेसिपी खूब अच्छी लगी होगी। video अच्छा लगे तो मेरे video को प्लीज़ लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी ये रेसिपी का आनंद ले पाएँ। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगले video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।